Hello friends, I am your study mate Sarika Ramola और आज हम करने वाले हैं एक बार फिर से हिंदी का एक इंपॉर्टेंट टॉपिक जो है वाक्य और उसके भेद। ठीक है, इससे पहले भी हमने हिंदी के लगभग जो सिलेबस हमने देखा था वो पूरा कर दिया है। अब दो तीन टॉपिक बचे हैं मेन इंपॉर्टेंट वाले, वो भी हम कर देंगे। फिर हमारा हिंदी का जो सिलेबस है वो कंप्लीट हो जाएगा। उसके बाद अगर एग्ज़ाम जल्दी हुआ तो हम प्रैक्टिस सेट के अकॉर्डिंग कंप्लीट करेंगे तैयारी को। ठीक है, तो चलिए देख लेते हैं आज वाक्य और उसके भेद। ठीक है, और याद रखना यहाँ पर जो क्वेश्चन आता है इससे related एग्जाम में कई बार दो और तीन क्वेश्चन भी आ जाते हैं इस टॉपिक से। बहुत इजी टॉपिक है, लेकिन इसको ध्यान से समझिएगा तो आपके कोई भी क्वेश्चन इससे गड़बड़ नहीं होंगे। ठीक है, तो चलिए सबसे पहले हम बात करेंगे वाक्य की, कि आखिर वाक्य क्या होता है। तो आप सब ने जैसे पढ़ा है बचपन से ही सेंटेंस क्या होता है। ठीक है, देखिए हम अपने मन की बात, अपने जो विचार हैं, अपने जो भाव हैं, उनको दूसरे तक पहुंचाने के लिए जिसका प्रयोग करते हैं वो वाक्य होता है। ठीक है, भाषा के माध्यम से, और उस भाषा में भी क्या, वाक्य के माध्यम से हम अपनी बात को दूसरे तक पहुंचाते हैं। ठीक है, देखिए जैसे मैं एग्जाम्पल के थ्रू हम समझते हैं इसको ईजिली। जैसे मैंने आपको कहा कि लड़के खेल रहे हैं, ठीक है, लड़कियां पतंग उड़ा रही हैं, बारिश हो रही है। अगर मैं इसके बदले कहती कि लड़के खेल, लड़कियां पतंग, बारिश हो, तो क्या आप समझ पाते उस चीज़ को? नहीं समझ पाते, है ना। तो हम अपनी बात को, किसी भी चीज़ को कहने के लिए क्या करते हैं, वाक्य का प्रयोग करते हैं। और वाक्य में अगर आप देखेंगे तो सामान्यतः क्या होती है, क्रिया होती है। ठीक है, बेसिकली क्या होती है, क्रिया होती है। तो आपने देखा वाक्य क्या है, जिससे हम अपनी बात, अपने विचारों को दूसरे तक पहुंचाते हैं और दूसरे को भी वो चीज़ समझ आनी चाहिए। ठीक है, तो इसीलिए अगर आप देखेंगे तो सामान्यतः वाक्य में क्या होता है, क्रिया होती है। ठीक है, इतना समझ गए। अब मेन जो होता है क्वेश्चन पुटअप कहाँ से होता है, पूछा जाता है जैसे आपसे कि कोई भी सेंटेंस दिया रहेगा, जैसे एग्जाम्पल देख लेते हैं, ये मैं भी आपको बताऊंगी। बच्चे मैदान में खेल रहे हैं, दिए गए वाक्य में उद्देश्य क्या है, तो आपको बताना है। ठीक है, तो इसके लिए हम पहले क्या कर लेते हैं, देख लेते हैं कि जो वाक्य की रचना होती है वो किस प्रकार से होती है। तो याद रखिएगा वाक्य की जो रचना होती है वो दो प्रकार से होती है। एक होता है वाक्य में उद्देश्य और दूसरा होता है विधेय। ठीक है, याद रखेंगे क्या होता है, उद्देश्य और दूसरा विधेय होता है। ठीक है, अब ये उद्देश्य क्या होता है, जो हमारे पास वाक्य है, इस वाक्य में हम जिसके बारे में कुछ कहा जाता है वो क्या होता है, उद्देश्य होता है। ठीक है, और उस उद्देश्य के बारे में जो कुछ कहा जाता है वो विधेय होता है।
बात समझ में आई? वाक्य में जिसके बारे में कुछ कहा जाता है वो उद्देश्य होता है और जो कुछ उसके लिए कहा जाता है वो विधेय होता है। ठीक है, कैसे एग्जाम्पल से समझते हैं। मैंने कहा पूरा एक ही सेंटेंस है ये, ठीक है, मैंने अलग अलग इसको क्या है डिफाइन किया है यहाँ पे समझने के लिए। हमने कहा बच्चे मैदान में खेल रहे हैं, वाक्य में कौन सा उद्देश्य है? तो बच्चे हैं उद्देश्य, क्योंकि बच्चों के बारे में क्या कहा जा रहा है, बात बताई जा रही है। और विधेय क्या हो जाएगा, क्या उनके बारे में कहा जा रहा है, क्या कहा जा रहा है, मैदान में खेल रहे हैं। बात समझ में आई? दूसरा एग्जाम्पल, सभी लोग आज मेले में जा रहे हैं, तो उद्देश्य क्या हो जाएगा, सभी लोग हो जाएगा क्योंकि हम इनके बारे में बोल रहे हैं। और विधेय क्या हो जाएगा, आज मेले में जा रहे हैं, ये हम इनके बारे में बोल रहे हैं। ठीक है। तीसरा, झूठ बोलने वाला लड़का, ठीक है, ये उद्देश्य हो जाएगा क्योंकि इसके बारे में बोला जा रहा है। आज स्कूल नहीं आया, ये क्या हो जाएगा, विधेय हो जाएगा। बात समझ में आई? एक प्रकार से अगर आप देखेंगे बेसिकली कि जो उद्देश्य होता है वो कर्ता होता है, ठीक है, और विधेय जो उसके बारे में बोला जाता है, ये इजी वे में समझने के लिए। तो उद्देश्य और विधेय को एक बार ध्यान से समझिएगा और खुद से भी दो चार एग्जाम्पल आप लोग क्रिएट करिएगा, ठीक है, अपने से एक साइड उद्देश्य दूसरी साइड विधेय। चलिए अब इसके अलावा अगर हम देखेंगे एक डेफिनेशन अगर हम देखें जो होती है कि वाक्य होता क्या है, तो अगर हम इसको देखें तो क्या होता है, उद्देश्य तथा विधेय से युक्त भाषा ही भाषा की वह इकाई जो किसी भाव विचार को पूरी तरीके से व्यक्त कर सकती है, वही क्या कहलाता है, वाक्य कहलाता है। ठीक है, बात समझ में आए? ठीक है, अब हम देख लेते हैं कि वाक्य के भेद कौन कौन से होते हैं, यहाँ से क्वेश्चन पुटअप होते हैं। ठीक है, बेसिकली अगर आप देखेंगे रचना के आधार पर जो वाक्य होते हैं वो दो प्रकार के होते हैं। ठीक है, रचना के आधार पे यहाँ से भी क्वेश्चन पूछे जाते हैं। एक होता है सरल वाक्य और दूसरा होता है जटिल वाक्य। बात समझ में आई, कौन सा, सरल वाक्य और जटिल वाक्य। चलिए देख लेते हैं। सबसे पहले हम बात करेंगे सरल वाक्य की, और सरल वाक्य में एक सिंपल सा फंडा है कि इस वाक्य में केवल और केवल क्या होती है, एक क्रिया होती है, वो क्या होता है, सरल वाक्य होता है। ठीक है, फिर चाहे वो कोई भी सेंटेंस हो, जैसे एग्जाम्पल मैंने लिखे हैं आपके लिए, जैसे मैं दिल्ली जाऊंगा तो एक क्रिया है, पिताजी कल आ रहे हैं, ठीक है, तो ये भी एक क्रिया है, वे झूठ नहीं बोलते तो ये भी एक क्रिया है, ठीक है, बोलना, रोहन ने खाना खाया तो ये भी क्या है, एक क्रिया हो रही है। तो जिन जिन वाक्यों में एक क्रिया होती है वो सब क्या होते हैं, सरल वाक्य होते हैं और बहुत ईजी। ठीक है, अब आप ये नहीं कहेंगे कि जब आपके पास एक आता है ना क्वेश्चन कि निम्न में से सरल वाक्य ढूंढिए, तो आपको सिंपल ढूंढना है कि जिसमें एक क्रिया हो रही है। ठीक है, चलिए अब हम बात करेंगे जटिल वाक्यों की। जटिल से ही पता चल रहा है कॉम्प्लेक्स, यानी कि जिनको आप इजीली नहीं समझ पाए कि ये सरल वाक्य हैं कि क्या हैं। ठीक है, तो अब जटिल वाक्य को समझने के लिए आप क्या देखेंगे कि सबसे पहली बात ये क्या होता है, कई वाक्यों से बना होता है जटिल वाक्य, ठीक है। क्या है, कई वाक्यों से बना होता है और बेसिकली देखा जाता है कि इसमें एक से ज़्यादा क्रिया की होती है, ठीक है। क्या होता है इसमें, एक से ज़्यादा वाक्यों से बना होता है, सरल वाक्यों से, और क्रिया भी क्या होती है, एक से ज़्यादा होती है बेसिकली, ठीक है। ये है जटिल वाक्य। अब हम एग्जाम्पल देख लेते हैं सरल वाक्य और जटिल वाक्य का, तो हमें पता चल जाएगा। जैसे मैंने इसी से कोरिलेट यहाँ करे हैं, ठीक है। सरल वाक्य क्या है, पिताजी अमृतसर जा रहे हैं, तो ये क्या है, सरल वाक्य है, ठीक है। माताजी घर पर ही रहेंगी, तो ये अपने आप में सरल वाक्य है। और दूसरा है जटिल वाक्य की हम बात करेंगे तो कैसा बनता है, पिताजी अमृतसर जा रहे, सॉरी हाँ, पिताजी अमृतसर जा रहे हैं तथा माताजी घर पर रहेंगी, ठीक है। ये क्या है, दो सरल वाक्यों से बना हुआ है, ठीक है। चलिए तीसरा मैंने कहा लड़का झूठ बोल रहा था, ठीक है, लड़का झूठ बोल रहा था, ये क्या हो गया, सरल वाक्य हो गया। लड़का चला गया, ये भी क्या है, सरल वाक्य है। लेकिन जटिल वाक्य बनाना चाहें, जो लड़का झूठ बोल रहा था वह चला गया, ठीक है। तो अब क्या है, दो क्रियाएं भी हो रही हैं और दो सरल वाक्य से भी बना है, तो ये अंतर है सरल वाक्य और जटिल वाक्य में। इतना समझ में आ गया। अब हम देखते हैं उपवाक्य को, ठीक है। तो अब आप देखिए, कई बार आपके पास क्वेश्चन आ जाए या कुछ नया आ जाए क्वेश्चन कभी-कभी कि उपवाक्य किसे कहते हैं, ठीक है। तो उपवाक्य को सिर्फ और सिर्फ आपने ये समझना है, उपवाक्य और सरल वाक्य में कोई भी एक अलग से मौलिक सा अंतर नहीं होता है। इस चीज को समझिए आप। जब जटिल वाक्य में कोई सरल वाक्य आता है उसे ही उपवाक्य कहते हैं, ठीक है। अब आप बोलेंगे कि जब सरल वाक्य ऑलरेडी है तो उसे उपवाक्य बोलने की ज़रूरत क्या पड़ गई, ठीक है। तो मैंने आपको क्या कहा कि ये जटिल वाक्य में जब आता है सरल वाक्य तो हम उसे उपवाक्य कहते हैं। बात समझ में आई? क्योंकि सरल वाक्य तो अपने आप में एक वाक्य था और उसमें एक क्रिया हो रही थी, लेकिन जटिल वाक्य तो मैंने आपको बताया कि दो से ज़्यादा उसमें क्या हो सकते हैं, वाक्य बन के आ सकते हैं, ठीक है। तो उसका जो एक वाक्य होगा, एक सरल वाक्य होगा, उसको उपवाक्य कहा गया है, ठीक है। तो ज़्यादा इसको कंफ्यूज होने की ज़रूरत नहीं है। कुल मिला के जटिल वाक्य में जो आता है सरल वाक्य वही उपवाक्य कहलाता है, ठीक है। चलिए तो अब हम देख लेते हैं जो हमने जटिल वाक्य देखा था इसके भेद देख लेते हैं, और यहीं से क्वेश्चन ज़्यादा पूछे जाते हैं। एक तो सरल वाक्य का मैंने बता दिया। अब देखिए आप, जो जटिल वाक्य होते हैं वो दो प्रकार के होते हैं। एक होता है संयुक्त वाक्य और दूसरा होता है मिश्र वाक्य या मिश्रित वाक्य इसे कहते हैं, ठीक है। एक कौन सा, संयुक्त वाक्य, दूसरा मिश्रित वाक्य, मिश्र वाक्य, ठीक है।
अब आप देखिए जो संयुक्त वाक्य होता है इसकी पहचान कैसे करेंगे, ठीक है। मेन बात तो ये होता है ना कि जब हमारे पास क्वेश्चन आता है हम उसको क्लियर कैसे करें, हमें याद थोड़ी नहीं करनी ये चीज़ें, हमें समझनी है कि हम अपने एग्जाम को क्रैक कैसे करें, उसे क्लियर कैसे करें। तो आपको समझना है उस चीज़ को कि हम पहचाने कैसे कि ये संयुक्त वाक्य है। तो देखिए आप, संयुक्त से ही क्या पता चल रहा है, दो चीज़ें जुड़ी हुई। संयुक्त मतलब क्या होता है, जुड़ना। तो जिन वाक्यों में दो या दो से अधिक सरल वाक्यों का प्रयोग हुआ हो वो संयुक्त वाक्य होते हैं। तो आप बोलेंगे वो तो मिश्रित वाक्य भी हो सकते हैं, उसका मतलब भी क्या होता है, मिश्रित होना होता है, एक होना होता है, ठीक है, जुड़ना होता है। लेकिन संयुक्त वाक्य की आप पहचान कैसे करेंगे, इनमें ये जो चिन्ह है ना जोड़ने के, जैसे एवं, और, तथा, या, अथवा, इसको ध्यान रखिएगा, ठीक है। इसलिए, अतः, फिर भी, किंतु, परंतु, लेकिन, पर, ये सब जो शब्द आएंगे ये किस में आएंगे, संयुक्त वाक्य में आएंगे, ठीक है। तो अब ये चीज़ें आप देख लेंगे, ठीक है, जो मैंने येलो लाइन से कवर करा है। चलिए अब इसके एग्जाम्पल देख लेते हैं। जैसे मैंने कहा दादाजी सो रहे थे और बच्चे खेल रहे थे, तो और क्या है ये, इसका एक पहचान है इसकी संयुक्त वाक्य की, ठीक है, जुड़ा है ये, बच्चे खेल रहे हैं। पहला तो क्या हो गया, एक दादाजी सो रहे हैं और जुड़ के ये दूसरा वाक्य भी इसमें जुड़ गया है, तो ये संयुक्त वाक्य हो गया है, ठीक है, पहचान करने के लिए। नेक्स्ट है मैं तो यहीं रहूंगा पर आपको जाना होगा, ठीक है, तो पर क्या है इसमें, संयुक्त वाक्य बनाता है, ठीक है। नेक्स्ट है आप यहीं रुकिए या मेरे साथ घर चलिए, तो या, या से आप क्या पहचान करेंगे कि ये क्या है, संयुक्त वाक्य है, ठीक है। नेक्स्ट है जल्दी स्कूल चलो अन्यथा देर हो जाएगी, ठीक है, तो ये भी क्या है, संयुक्त वाक्य है, दोनों को जोड़ने के जो ये कारक चिन्ह है ये आपको पता चल रहे हैं, और, पर, या, अथवा, ये सब क्या है, संयुक्त चिन्ह है, ठीक है। तो हो गया क्लियर। अब हम देख लेते हैं कि मिश्र वाक्य या मिश्रित वाक्य क्या होते हैं, ठीक है। तो इसमें भी क्या होता है, अगर आप देखेंगे तो जिन वाक्यों का मीनिंग वही होता है कि मिश्रित, ये, ये भी मिले हुए हैं, ठीक है। जिन वाक्यों में एक प्रधान यानी मुख्य उपवाक्य होता है, कुल मिला के हम इसे कहेंगे सरल वाक्य होता है, ठीक है, और अन्य आश्रित उपवाक्य होते हैं। ये बहुत इजी चीज है अगर आप समझेंगे इसको। डिफरेंस कैसे करेंगे, संयुक्त वाक्य में दो चीजें जुड़ रही हैं लेकिन एक दूसरे पर वो आश्रित नहीं है, वो अपने आप में दो अलग क्रियाएं, दो अलग चीजें लेकिन आपस में जुड़ी हुई थी संयुक्त वाक्य में। लेकिन मिश्रित वाक्य की क्या पहचान है कि एक तो इसमें उपवाक्य जो होता है मिस, जो मुख्य होता है, ठीक है, और दूसरा होता है उस पर डिपेंडेंट होता है, आश्रित होता है, ठीक है। अब इसका हम कैसे समझेंगे, ये सारे क्या है, मिश्रित वाक्य के कारक चिन्ह हैं जिनसे आप पहचान कर सकेंगे। जैसे कि जो, क्योंकि, जितना, उतना, जैसा, वैसा, जब, तब, जहाँ, वहाँ, इधर, उधर, अगर आदि, ये सब क्या हैं, मिश्रित वाक्य हैं, ठीक है। लेकिन अगर आपको ये नहीं भी आते हों तो आपको पता चल जाएगा पढ़ते ही। देखिए जैसे एग्जाम्पल में, मैं जानता हूँ कि तुम्हारे अक्षर अच्छे नहीं बनते हैं, ठीक है, तो ये क्या है, मिश्रित वाक्य है, ठीक है। और ये क्या है आपका प्रधान वाक्य है, ठीक है, मैं जान रहा हूँ और उस पर क्या है, ये आश्रित है कि तुम्हारे अक्षर क्या हैं, अच्छे नहीं बनते हैं। फिर आप देखो, यदि परिश्रम करोगे तो उत्तीर्ण हो जाओगे, ठीक है, अगर परिश्रम करेंगे, ये क्या है, प्रधान उपवाक्य है और इस पे आश्रित है कि जब परिश्रम करोगे तभी क्या होंगे, उत्तीर्ण होंगे, ठीक है। वैसे ही मैं नहीं आ सकूंगा क्योंकि मेरी माता जी की बीमार है, ठीक है, ये क्या है, उपवाक्य हो गया प्रधान, और ये इस पे क्या है, आश्रित है, इसीलिए नहीं आ पा रहा है क्योंकि क्या है इसका मिश्रित वाक्य, ठीक है। बात समझ में आई, रीजन उसने बताया। तो ये सब चीजें क्या हो जाती हैं, मिश्रित वाक्य हो जाता है, ठीक है। तो ये क्लियर हो गया, सरल वाक्य, संयुक्त वाक्य, जटिल वाक्य के भेद, मिश्रित और संयुक्त वाक्य क्लियर हो गए, ठीक है। अब आप देखिए, ये तो हमने रचना के आधार पर देखे थे, अब देख लेते हैं अर्थ के आधार पर वाक्य के भेद, ठीक है। आपको लग रहा होगा बहुत टिपिकल है और बहुत ज़्यादा कॉम्प्लिकेटेड है इसमें, लेकिन आप एक बार देखिए कितना इजी है ये, ठीक है। अब अर्थ के आधार पर हम देखेंगे तो वाक्य के जो सामान्यतः भेद होते हैं वो आठ होते हैं, ठीक है। मैं अलग अलग करके आपको बता रही हूँ, जैसे हम चार भेद यहीं पे देख लेते हैं और इनको बहुत ईजी है, ये नाम से ही आपको पता चल जाएगा क्योंकि यहाँ से क्वेश्चन पुटअप होते हैं और जब जब आपके पास एग्जाम्पल आएंगे ना तब पूछा जाता है कि इसमें वाक्य का कौन सा भेद है, ठीक है। जैसे हमने कहा विधानवाचक वाक्य, या इसको क्या कहते हैं, कथनात्मक कहते हैं, जिसमें हम किसी भी कथन को कहते हैं, यानी जिसमें किसी क्रिया के होने या होने का बोध होता है, वही क्या होते हैं, विधानवाचक वाक्य होते हैं, ठीक है। जैसे वर्षा हो रही है तो ये क्या है, क्रिया, ठीक है। मैंने दूध पिया, राम पढ़ रहा है, तो ये कथन है, आप इनको डायरेक्टली बोल रहे हैं, क्रिया हो रही है या होने का बोध हो रहा है, ये पता चल रहा है, ठीक है। चलिए नेक्स्ट हमने कहा निषेधवाचक वाक्य। निषेध का मतलब क्या होता है, न करना या मना करना किसी चीज के लिए, स्टॉप, ठीक है। तो कार्य के न होने का भाव प्रकट होता है, जैसे मीरा डॉक्टर नहीं है, ठीक है, मैंने खाना नहीं खाया, तुम मत लिखो, यानी जिसमें नेगेटिव चीजें ज्यादा होंगी वो निषेधवाचक वाक्य होगा। बात समझ में आई? और जब आपको ऐसी चीज समझ में ना आए तो एग्जाम्पल से आप समझेंगे। नेक्स्ट है आज्ञावाचक। तो आज्ञावाचक से पता वाचक से क्या पता चल रहा है, कैसे वाक्य हैं जिसमें आज्ञा, प्रार्थना, उपदेश का ज्ञान हो, वही वाक्य क्या कहलाते हैं, आज्ञावाचक वाक्य कहलाते हैं। जैसे हमने कहा बाजार जाकर फल लाओ, तो ये भी क्या है, हम आदेश दे रहे हैं, उपदेश दे रहे हैं, सॉरी आदेश दे रहे हैं, ठीक है, किसी को। बड़ों का सम्मान करो, तो ये भी क्या कर रहे हैं, हम आज्ञा दे रहे हैं, ठीक है। चलिए नेक्स्ट है प्रश्नवाचक, और इसको समझाने की जरूरत है नहीं प्रश्नवाचक के लिए, इसमें प्रश्न पूछने का ज्ञान होता है इन वाक्यों में, ठीक है। जैसे कोई भी प्रश्नवाचक हो सकते हैं वाक्य, दिनेश कहाँ गया, तुम कहाँ से आ रहे हो, तुम क्या कर रहे हो, ये जितनी भी चीजें हैं ये क्या है, प्रश्नवाचक है, ठीक है। तो चार भेद हमने अर्थ के आधार पर वाक्य के यहाँ पे देख लिए, ठीक है। चलिए चलो अर्थ के आधार पर वाक्य के हम चार भेद और देख लेते हैं। यहाँ पे मैंने तीन लिखे हैं, इसके बाद में एक और आपको बता दूंगी, ठीक है। नेक्स्ट है इच्छावाचक वाक्य, ठीक है। इससे क्या होता है, इसमें क्या होता है, ऐसे वाक्य जिनसे पता चले कि किसी की इच्छा बताई जा रही है, आशीष वो आशीर्वाद दे रहा है या शुभकामनाएं दे रहा है, ऐसे वाक्यों में, ठीक है, इच्छावाचक वाक्य कहते हैं। जैसे तुम्हारा कल्याण हो, ठीक है, भगवान तुम्हें लंबी उम्र दे, जो ऐसे वाक्य होते हैं वो इच्छा वाक्य वाचक वाक्य होते हैं, ठीक है। नेक्स्ट है संदेहवाचक, तो नाम से ही पता चल रहा है कुछ डाउटफुल है, संदेह है, कुछ संभावनाएं हैं इन वाक्यों में। जैसे शायद शायद शाम को बारिश हो, तो ये क्या है, संभावना है। हो सकता है आयुष आ जाए, तो क्या है, संभावना है, ठीक है। चलिए नेक्स्ट है विस्मयवाचक, तो ये भी मैंने आपको पहले भी संधि में बताया था कि क्या होता है। इन वाक्यों में कोई आश्चर्य, क्रोध, शोक, घृणा आदि का बोध होता है, ठीक है, और इसका चिन्ह पता होता है जिन भी वाक्यों में आए, विस्मय बोधक जो कारक होता है, चिन्ह होता है, इससे इसकी पहचान कर सकते हैं, ठीक है। जैसे हमने कहा वाह, शाबाश, ठीक है, बहुत अच्छा, और भाइयों और बहनों, ऐसे जो शब्द हैं उनमें इसका प्रयोग किया जाता है, तो आप इसको इजीली पहचान पाएंगे, ठीक है। चलिए आठवां भेद जो है वो है संकेतवाचक क्रिया, और इसमें क्या होता है, यहाँ पे थोड़ा सा हम लोग कंफ्यूज हो जाते हैं। जैसे नाम से पता चल रहा है कि संकेतवाचक है तो हम सोचते हैं कोई इसमें संकेत दिया होगा और हम उसके हिसाब से करेंगे, लेकिन इसको समझना होगा। बाकी तो सारे आपको नाम से पता चल रहे हैं, लेकिन इसमें एक वो है कि जब एक क्रिया का होना दूसरी क्रिया पर निर्भर करेगा, ठीक है, एक क्रिया का होना किस पे निर्भर करेगा, दूसरी क्रिया पर निर्भर करेगा, उसको क्या कहते हैं, संकेतवाचक वाक्य कहते हैं। कैसे, हमने कहा यदि परिश्रम करोगे तो अवश्य सफल होंगे, ठीक है, तो जब ये क्रिया होगी उसके बाद ही तो दूसरी क्रिया होगी, ठीक है, तो वो उस पर निर्भर करती है। अगर वर्षा होगी तो फसल भी होगी, है ना, तो निर्भर कर रहा है वो उस पर। तो चलिए ये हो गए हैं वाक्य और उसके भेद। I hope आप लोगों को समझ में आए हो। चलिए कुछ क्वेश्चन हम लोग कर लेते हैं और समझ लेते हैं कि कैसे क्वेश्चन इससे रिलेटेड पूछे जाते हैं।
बाकी जब हम प्रैक्टिस सेट करेंगे तो उसमें खूब सारे क्वेश्चन मैं आपको हिंदी के बहुत अच्छे अच्छे क्वेश्चन करवाऊंगी, ठीक है। चलिए पहला क्वेश्चन है, रोहन पढ़ता है, तो सिंपल है, एक क्रिया हो रही है तो क्या हो जाएगा, सरल वाक्य हो जाएगा, ठीक है। चलिए दूसरा क्वेश्चन है, उसने परिश्रम तो बहुत किया किंतु सफलता नहीं मिली, ठीक है। तो ये क्या है, इसमें क्या है, किंतु क्या है यहाँ पे, संयुक्त वाक्य है, ठीक है। इसका चिन्ह है ये, और ऐसा तो नहीं है ना कि ये आश्रित हो, ये बताया गया है दो चीजें हैं यहाँ पे जुड़ रही हैं ये, तो क्या हो जाएगा, संयुक्त वाक्य हो जाएगा क्वेश्चन नंबर दो का आंसर, ठीक है। नेक्स्ट देख लेते हैं। नेक्स्ट है, तुलसीदास ने कहा कि विनाश काल में मनुष्य की बुद्धि भ्रष्ट हो जाती है, ठीक है। तो इसमें जो की हो जाएगा वो क्या हो जाएगा, मिश्र वाक्य हो जाएगा, ठीक है। बात समझ में आई कि क्या हो जाएगा, मिश्र वाक्य हो जाएगा। और ये क्या होता है, आश्रित है ना, क्योंकि ये उप प्रधान वाक्य है, तुलसीदास जी ने कहा, और क्या कहा, विनाश काल में मनुष्य की जो बुद्धि होती है वो क्या हो जाती है, भ्रष्ट हो जाती है, ठीक है। नेक्स्ट, तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा, मिश्र वाक्य हो जाएगा, ठीक है। चलिए चौथा क्वेश्चन है, निम्न में संयुक्त वाक्य का चयन कीजिए। और जब आपके पास संयुक्त वाक्य आए ऐसे क्वेश्चन, तो आपको संयुक्त कारक जो मैंने बताए, जो चिन्ह बताए वो ढूंढने हैं। जैसे ऑप्शन बी देखिए, मैं पढ़ता हूँ और वह गाता है, तो ये और क्या है, संयुक्त वाक्य की पहचान है, दो अलग अलग वाक्य हैं और जुड़े हुए हैं, ठीक है। तो ऑप्शन बी इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, ईश्वर तुम्हें सफलता दे, ठीक है। तो इसमें क्या है, आशीष है, एक आशीर्वाद है, और ऐसे वाक्य कैसे थे, इच्छावाचक वाक्य थे, ठीक है। तो ये मैंने आपको क्वेश्चन का फॉर्मेट बता दिया है कि कैसे क्वेश्चन पूछे जाते हैं। आई होप आप लोगों को समझ में आया। अगर समझ में नहीं आएगा तो एक दो बार फिर से वीडियो को आप सुन लीजिए। चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा, लाइक शेयर जरूर कीजिए, कॉमेंट जरूर कीजिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, पढ़ते रहिए, तब तक के लिए धन्यवाद।